हेलो बच्चों, आज का टॉपिक है dipole in a uniform electric field. किसी uniform electric field में किसी dipole को रख देते हैं तो उसका रिजल्ट क्या आता है, आज के टॉपिक में हम लोग यही सीखेंगे। Let a dipole be held in a uniform external electric field E at an at an angle theta with the direction of E. सबसे पहले क्या करते हैं कि एक dipole बनाते हैं जिसे हम लोग uniform electric field E में रख देते हैं। तो ये जो लाइंस दिखाई गई हैं, ये लाइंस जो दिखाई गई हैं ये क्या है, uniform electric field E है। ठीक है, ये क्या है, uniform electric field E को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब इसमें हमें क्या करना है, एक dipole को रखना है जो एंगल कितना बनाए, थीटा बनाता हुआ रखा जाएगा। ठीक है, मान लिया हमने क्या रखा, एक dipole रखा। ठीक है, और ये इसका जो चार्ज होता है dipole का माइनस क्यू ले लिया और एक प्लस क्यू आवेश ले लिया। ठीक है, चार्जेस दो ले लिए, minus Q and plus Q. इतनी बात समझ में आ गई। अब करते क्या है, ये माइनस क्यू चार्ज, ये प्लस क्यू चार्ज, और इसकी जो बीच की डिस्टेंस होगी वो क्या हो जाएगी, टू एल हो जाएगी। कितनी हो जाएगी, बीच की डिस्टेंस तो पता होगी ना, बीच की डिस्टेंस हो जाएगी टू एल। बीच की डिस्टेंस मान लिया हमारे पास टू एल हो गई। तो जो डायरेक्शन होती है dipole की वो किधर से किधर होती है, माइनस से प्लस की तरफ। मतलब P क्या है, इसका dipole है। सबसे पहले दो चार्ज लिए, माइनस क्यू और प्लस क्यू, और बीच की डिस्टेंस टू एल ले ली। अब हम देखते हैं माइनस क्यू चार्ज की वजह से फोर्स इधर डायरेक्शन में लग जाएगा, इस डायरेक्शन में फोर्स लग गया, और प्लस क्यू की वजह से जो फोर्स लगेगा वो इस डायरेक्शन में लग जाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई। अब देख लो, let a dipole be held in a uniform external electric field E. एक dipole रखा गया है एक्सटर्नल electric field E में एट एन एंगल थीटा, और जो एंगल बना रहा है वो क्या बना रहा है, यहाँ से थीटा। मान लिया यहाँ पे एंगल जो बन रहा है वो क्या बन रहा है, थीटा बन रहा है, और dipole क्या है, पी है। यहाँ से एंगल कितना बन गया, थीटा। ठीक है, कंफर्म हो गया इतनी बात। कह रहा है net force on the dipole equal to zero. अब नेट फोर्स क्या हो जाएगा दोनों के बीच में, भाई एक चार्ज है प्लस क्यू जिसका फोर्स इस डायरेक्शन में है, और एक माइनस क्यू चार्ज है जिसका फोर्स इस डायरेक्शन में। अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो जो मैग्नीट्यूड है दोनों का इक्वल है, ये प्लस का है ये माइनस का है, मैग्नीट्यूड तो दोनों के सेम है बट डायरेक्शन अलग है। एक इस डायरेक्शन में जा रहा है फोर्स, एक इस डायरेक्शन में फोर्स जा रहा है। तो इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, net force on the dipole is zero. तो दोनों का जो नेट फोर्स निकालेंगे वो क्या हो जाएगा, dipole का जीरो हो जाएगा। क्यों जीरो हो जाएगा, मान लिया एक फोर्स इक्वल यहाँ पे लग रहा है, इक्वल है, एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है और दूसरा फोर्स इधर लग रहा है, एक फोर्स इधर लगा एक फोर्स इधर लगा, लेकिन दोनों फोर्स की जो मैग्नीट्यूड, मान लिया ये टू न्यूटन का लगा होगा, इस डायरेक्शन में भी कितना लगा है, टू टू न्यूटन का लगा, इधर भी टू न्यूटन का, ये भी टू न्यूटन का। जब इक्वल एंड अपोजिट हो, मैग्नीट्यूड इक्वल हो लेकिन डायरेक्शन अपोजिट हो, तो क्या होगा, ये एक एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, या इनके इफेक्ट को हम लोग क्या कर देंगे, कैंसिल कर देंगे। ये फोर्स इसके इफेक्ट को कैंसिल करेगा, ये वाला फोर्स इसके इफेक्ट को। जैसे कि तुमने देखा होगा स्कूल में दो टीमें बनाई और रस्सी खींचने के लिए हमने बच्चों को तैयार कर दिया। तो होता क्या है, जब एक तरफ बॉयज़ है, बॉयज़ की टीम मान ली हमने, दूसरी तरफ गर्ल्स की टीम टीम मान ली, और ये रस्सी को पकड़े हैं इधर से, ये रस्सी को इधर पकड़े हैं। मान लिया ये फिफ्टी के जी की गर्ल्स की टोटल जितनी भी गर्ल्स है ना उनका वेट फिफ्टी के जी है, और अगर इधर भी मान लें कितना, बॉयज़ का भी मान लें अगर फिफ्टी के जी इस डायरेक्शन में, जितना इधर गर्ल्स लगा रही फोर्स उतना ही इस डायरेक्शन में बॉयज़ लगा रहे हैं। तो एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर रहे होंगे, कैंसिल आउट कर रहे होंगे। ना इधर रस्सी जा रही होगी ना ही उधर जा रही होगी, कोई किधर भी नहीं खींच पाएगा, क्योंकि फोर्स को क्या कर रहे होंगे, इक्वल वेट कर रहे होंगे। और इक्वल वेट जब करेंगे तो क्या करना पड़ेगा, उसके एक दूसरे के इफेक्ट को खत्म कर देंगे। मान लिया तुम्हारा ये फोर्स इस डायरेक्शन में है, ये फोर्स एक डायरेक्शन में है, तो तुम्हारा नेट फोर्स क्या हो जाएगा dipole पर, वो जीरो हो जाएगा। इतनी बात समझ में आ गई। अब हम करते क्या हैं, करेंगे हम क्या, एक लाइन देखो ये फोर्स है, फोर्स को अगर हम पीछे एक लाइन ड्रॉ कर लें इस तरीके से, इस तरीके से हमने लाइन ड्रॉ कर ली और इसकी परपेंडिकुलर डालनी, यहाँ से क्या डालनी, परपेंडिकुलर डालनी। तो परपेंडिकुलर किस तरीके से पड़ेगा, इस तरीके से परपेंडिकुलर यहाँ से डाल लिया, और हमने ये मान लिया कि ये जो डिस्टेंस है ये क्या है, एक्स है। भाई साहब ये वाली डिस्टेंस क्या है, टू एल है, इतनी तो बात पता ही है हमें। ये वाली डिस्टेंस हो गई एक्स। तो साइन थीटा बराबर क्या होता है, साइन थीटा बराबर क्या होता है, पंडित बद्री प्रसाद हर हर भोले पढ़ा होगा ना, पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले, ये पढ़ा होगा आपने। तो साइन वाला कौन सा होता है, पंडित और हर, मतलब परपेंडिकुलर और हाइपोटेनस। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर क्या होगा, अगर परपेंडिकुलर तो ये वाला अगर एंगल थीटा है, ये एंगल थीटा है, तो ये वाला एंगल भी क्या हो जाएगा, थीटा। और थीटा के सामने क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। थीटा के सामने क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर तो हो गया तुम्हारा एक्स अपॉन परपेंडिकुलर ये हो गया, और ये होता है बेस और इसे बोलते हैं हाइपोटेनस। तो इसे हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व हो गया। तो x की वैल्यू यहाँ से फाइंड कर लें, x की वैल्यू अगर हम फाइंड करेंगे कितनी निकल के आ जाएगी, x equal to multiply इधर कर देंगे two L sine theta. X equal to कितना निकला है, टू एल साइन थीटा। यहाँ तक समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो x की वैल्यू हमने फाइंड कर ली, x की वैल्यू जो निकल के आई वो निकल के आई x equal to two L sine theta. Net force on the dipole is zero. इतनी बात भी बता दी कि एक फोर्स इधर लग रहा है, एक फोर्स इधर लग रहा है, तो नेट फोर्स क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है। इतनी बात समझ में आ गई।
अब देखते हैं the force on charge plus Q and minus Q resulting in a torque on the dipole which rotates the dipole. अब एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगा, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लगा, तो ये जो dipole है, ये dipole है इस तरीके से घूम रहा होगा। इस dipole को अगर देखिए फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, एक फोर्स इस डायरेक्शन में लग रहा है, ये फोर्स इस डायरेक्शन में लगा, ये फोर्स इस डायरेक्शन में लगा, दोनों एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, खींच रहे होंगे। तो ये जब खींचेगा तो ये dipole नीचे जाएगा, ये dipole ऊपर की तरफ चले जाएगा, और ये किसकी डायरेक्शन में आ जाएगा, electric field की डायरेक्शंस में आ जाएगा। भाई सिंपल सी बात समझो, ये इस तरीके से रखा है, मान लिया इस तरीके से हमारा dipole रखा है, इस पर इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है और इसमें इस डायरेक्शन में फोर्स लग रहा है, ये तुम्हारा क्या है, dipole है। तो ये dipole जब इधर खींचेगा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा और ये नीचे की तरफ आएगा। तो इस तरीके से जब खींच जाएगा तो ये इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है। और ये किसकी डायरेक्शन में हो जाएगा, electric field की डायरेक्शन में हो जाएगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो इसके आगे लिखा भी है, उसे पढ़ देते हैं। Thus the the torque Thus the torque tend to align the equal dipole। तो इसलिए जो torque है वो क्या करेगा, align the equal dipole axis along the direction of field E। तो इस dipole को किस डायरेक्शन में कर देगा, इस तरीके से घुमा के, इस तरीके से घुमा के electric field की डायरेक्शंस में कर देगा, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। तो torque बराबर क्या होता है, torque बराबर होता है F into force into displacement, force into displacement. तो torque बराबर क्या हो जाएगा, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट की वैल्यू कितनी निकल आई, यही तो डिस्प्लेसमेंट है, x है। चूंकि x बराबर तुम पहले से पढ़ चुके हो, x बराबर क्या है, two L sine theta, x equal to क्या है, टू एल साइन थीटा। तो क्या करेंगे हम, torque बराबर लिख लेंगे फोर्स, फोर्स तो हमें पता ही है, फोर्स बराबर कितना दिया गया है भाई, फोर्स फोर्स इक्वल टू देखो यहाँ ना, फोर्स इक्वल टू क्या होता है, फोर्स बराबर क्यू ई होता है ना, लिख देते हैं साइड में, अगर नहीं समझ में आ रहा है कोई बात नहीं। फोर्स इक्वल टू क्या है, क्यू ई है, force equal to Q E हो गया, तो यहाँ पे लिख दो क्यू ई। और एक्स बराबर यहाँ से तुमने निकाला था, क्या निकाला था, टू एल साइन थीटा, तो यहाँ पे पुट कर दो टू एल साइन थीटा। अब क्या करते हैं, टाउ बराबर हम क्यू और टू एल को एक साथ लिख लेते हैं, क्यू और टू एल को, तो लिख दो भाई two into Q into L, two Q L को हमने एक साथ कर लिया, बचा क्या मेरे पास भाई, मेरे पास ई बच गया ना और साइन थीटा बच गया। चूंकि लिख देते हैं हम आपको P equal to क्या होता है, two Q L, P equal to क्या होता है, टू क्यू एल। जहां पर टू क्यू एल लिखा है वहां पर हम क्या पुट कर सकते हैं, P की वैल्यू पुट कर सकते हैं। तो देखो कहां पर टू क्यू एल लिखा है, टू क्यू एल की जगह पर ये लिखा है ना, तो इस टू क्यू एल की जगह पर हम पुट कर देंगे P। तो लिख देते हैं tau equal to P E sine theta.
ठीक है, क्लियर हुआ। टाउ इक्वल टू कितना आ गया, पी साइन थीटा। अब हम कुछ एक आपको फार्मूला बता देते हैं, उस फार्मूले को देख लीजिए आप। अगर ए डॉट बी लिखा है तो इसका मतलब होता है ए बी कॉस थीटा। अगर ए डॉट बी लिखा है, ए क्रॉस बी लिखा, सॉरी ए क्रॉस बी लिखा है, तो ए क्रॉस बी के लिए लिखते हैं ए बी साइन थीटा। अब आप देखिए साइन थीटा आ रहा है, इसमें भी साइन थीटा आ रहा है, इसका मतलब इसे क्या लिख सकते हैं, ए क्रॉस बी लिखा है, यहाँ पे पी ई लिखा है, भाई पी ई, यहाँ पे ए बी लिखा है तो यहाँ पे पी ई लिखा है, ए बी साइन थीटा, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे, एक ए की जगह पर पी आ जाएगा और बी की जगह पर ई आ जाएगा, तो टाउ इक्वल टू क्या आ जाएगा, P cross E sine theta. अच्छा एक चीज़ और बता दें, इससे ही हम लोग वेक्टर फॉर्म में भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, वेक्टर फॉर्म में torque. तो लिख दें इस तरीके से वेक्टर फॉर्म, इसे हम लोग क्या बोलते हैं, वेक्टर फॉर्म। तो आशा करता हूं आपको मेरा ये लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा, dipole in a uniform electric field. अब आप हमसे जुड़ जाइए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसलिए क्योंकि अब आपको लगातार वीडियोस मिलते रहेंगे। आपको ट्वेल्थ, टेंथ, इलेवेंथ सभी के कंप्लीट कोर्स वो भी फ्री में पढ़ाया जाएगा।